जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। दोस्तों आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। बेसिकली ये टॉपिक आपको प्री और मेंस दोनों से संबंधित है, दोनों से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है ये आपका मतलब पॉलिटी से रिलेटेड है, ठीक है, पॉलिटी से रिलेटेड है। और जैसा कि आप देख रहे होंगे, भारत का महान्यायवादी, ठीक है, भारत का महान्यायवादी ATTORNEY_GENERAL_OF_INDIA, ये क्या होता है, कैसे होता है और ये क्यों चर्चा में है, उन सभी प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे। जैसे कि देखिए चर्चा में क्यों है तो उसको भी बताऊंगा मैं आपको। नियुक्ति, कार्यकाल और अर्हताएं क्या होनी चाहिए वो भी बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। अधिकार एवं कर्तव्य क्या होते हैं, ATTORNEY_GENERAL_OF_INDIA जो भारत के महान्याय न्यायवादी होते हैं उनके अधिकार और कर्तव्य। पहले न्यायवादी कौन थे, सबसे पहले जो महान्यायवादी बने थे, महान्यायवादी बेसिकली ये महान्यायवादी लिखी है यहाँ पे, न्यायवादी क्या, महान्यायवादी, ठीक है। तो पहले जो महान्यायवादी थे वो कौन थे, ठीक है, अभी कौन है प्रेजेंट टाइम में, अभी कौन बना है अभी, और इससे किस प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं, चाहे वो प्री में हो चाहे वो मेंस में हो। देखिए ये टॉपिक ऐसा है कि आपको U P P C S, U P S C, R O, ARO, कहीं भी किसी भी स्टेट में जहाँ पर पॉलिटी वगैरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, GS का पोर्शन है ये, तो उसमें आपको हर जगह ये काम आएगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, बहुत मेहनत से ये मैंने बनाया हुआ है, लिखा हुआ है, तो आप इस मेहनत के लिए थोड़ा सा लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और पूरा वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, बहुत सारी जानकारी बताऊंगा जिससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। प्री में भी मिलेगा, किसी भी स्टेट का प्री, प्री दे, दे रहे हों या किसी भी स्टेट पीएससी का जो है मेंस दे रहे हों, यहाँ तक कि UPSC के लिए भी ये टॉपिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि वहाँ पर जो टॉप प्रश्न आते हैं वहाँ पर सेंटेंस वाक्य, वाक्य बनाकर प्रश्न दिए जाते हैं प्री में भी, ठीक है। लंबे लंबे चौड़े चौड़े आपको सेंटेंस दे दिए जाएंगे, फिर उसमें से पूछेगा कि कौन सही है, एक दो एक दो तीन एक, तो इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। जबकि UPPCS में क्या होता है, UPPCS में हाल में फ़िलहाल, हाल फिलहाल में जो प्रश्न आए हैं उन प्रश्नों को भी हम देखेंगे, एक दो प्रश्न हम चर्चा करेंगे, बताएंगे आपको किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए मैंने आपको ये टॉपिक बता दिया, शुरू करता हूँ। ये टॉपिक आपको चर्चा में क्यों है सबसे पहले देख लेते हैं। तो चर्चा में इसलिए है कि अभी आर वेंकट रमणी हैं, जिनकी नियुक्ति हुई है ATTORNEY_GENERAL_OF_INDIA के रूप में, भारत के महान्यायवादी के रूप में उनकी नियुक्ति हुई है, इसलिए ये शब्द जो है ये आपको चर्चा में आपको करंट में ये न्यूज़ है, ठीक है। और अब इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ये attorneygeneral of India जो भारत का महान्यायवादी हैं, देखिए उनसे संबंधित कुछ अनुच्छेद हैं, इनको ज़रूर आप याद कर लीजिएगा, पूरा रट लीजिएगा। उनसे संबंधित जो ये छिहत्तर अनुच्छेद छिहत्तर है संविधान का, और अनुच्छेद अठासी और अनुच्छेद 105, वो आगे मैं बताता जाऊंगा, आप देखते जाइएगा वीडियो को, लास्ट तक जरूर देखिएगा वीडियो को। बहुत सारी जानकारी बताऊंगा इसमें और बहुत सारी चीज़ें आपको जो है पता चलेंगी, जो कि आपको आगे आने वाली जो भी भविष्य में जो भी आप परीक्षा देना चाह रहे होंगे सभी जगह ये काम आएगी। तो देखिए संविधान के जो भाग पाँच है, मैंने भाग और ये सब वीडियोस बना रखे हैं, अगर आप प्लेलिस्ट में देखेंगे तो सब आपको पता चल जाएगा, मैं उसकी लिंक भी दे दूंगा आपको, ठीक है। कौन से भाग में क्या है, बेसिकली ये जो टॉपिक है ये संघीय कार्यपालिका जो होती है ना, संघीय कार्यपालिका, उसका ये पार्ट है, यानी कि संघ वाला जो पार्ट है, संघ वाला किस में आता है, भाग पाँच में आता है, इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है भाग पाँच अनुच्छेद छिहत्तर के तहत इस पद का सृजन किया गया है। कहने का मतलब है कि अगर इस तरीके का प्रश्न पूछे कि भारत का महान्यायवादी की जो नियुक्ति होती है संविधान के किस अनुच्छेद के तहत होती है, प्री में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप बता, आपका आंसर होगा अनुच्छेद छिहत्तर, ठीक है, सेवेंटी सिक्स। या ये पूछे कि किस भाग में है, संविधान के किस भाग में दिया गया है, तो भाग पाँच याद रखिएगा, ठीक है। भारत का ये सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है, ये भारत का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है, ठीक है। भारत को विधिक मामलों पर सलाह देता है, ये एक ओवरव्यू ले रहे हैं, बाद में बताते हैं नीचे उनके नियुक्ति कार्यकाल ये सब बताएंगे, ठीक है। भारत को विधिक मामलों पर सलाह देता है, यानी कि उसको जैसे भारत सरकार को किसी विधिक मामले पर कहीं कुछ किसी स्टेट से किसी मतलब किसी भी तरीके का जो विधिक मामला होगा उस पर ये सलाह देगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भारत का प्रतिनि-, भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करता है। कहने का मतलब ये है कि पूरे देश में जहाँ भी, सुप्रीम कोर्ट तो एक ही है दिल्ली में, लेकिन जो हाई कोर्ट है किसी भी स्टेट का, ठीक है, ये इवन की मतलब जो कोई सा भी, कोई सा भी न्यायालय होगा तो वहाँ भी जाके ये अगर प्रतिनिधित्व कर, प्रतिनिधित्व करना है तो ये कर सकता है, ठीक है, उसको ये अधिकार प्राप्त है अनुच्छेद 143 के तहत। कैसे वो आगे देखिएगा, आप पता चल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं नियुक्ति और नियुक्ति, कार्यकाल और अर्हताएं, यानी अर्हताएं मतलब कैसा व्यक्ति, किस व्यक्ति को जो है as a attorney general of India मतलब उसको नियुक्त किया जा सकता है, ठीक है, उसका अपॉइंटमेंट हो सकता है। तो कैसे, किस टाइप का व्यक्ति, तो आप ये देखिए कि उसकी जो अर्हता होगी वो सुप्रीम कोर्ट में जज बनने लायक का मतलब उसके पास अर्हता होनी चाहिए। That means क्या हुआ कि जो जज एक सुप्रीम कोर्ट में बनता है उसके पास क्या-क्या अर्हताएं होनी चाहिए, भाई वो भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है, उसके पास मतलब एक या एक से अधिक जो हाई कोर्ट हैं वहाँ पर वो न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश या न्यायाधीश रहा हो करीब पाँच वर्षों तक लगभग, मतलब पाँच वर्षों तक रहा हो या उससे अधिक वर्षों तक रहा हो, ठीक है, या फिर भारत के जो भी मतलब न्यायालय हैं, ये हाई कोर्ट हैं, वहाँ पर वो दस साल तक वो मतलब एज अ उसका वकील वहाँ पर काम किया हो, यानी वहाँ पर मतलब अपनी प्रैक्टिस की हो, ठीक है। तो ये सारी जो अर्हताएँ हैं वो आपकी सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश बनने के लिए हैं वो सब हैं, और वही सेम अर्हताएँ जो है वो आपके Attorney_General of India जो भारत के महान्यायवादी हैं उनके लिए भी वही लागू होती हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, दोनों चीज़, ये जो सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश बनने की जो अर्हताएँ हैं वो अनुच्छेद 124(3 में दी गई हैं, ठीक है, ये सारी बातें दी गई हैं, तो याद रखिएगा ये चीज़, ठीक है। राष्ट्र और ये नियुक्ति किसके, ये अनुच्छेद छिहत्तर एक के तहत होती है, ठीक है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के सलाह पर। राष्ट्रपति अपने आप, आपको पता होगा कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के सलाह पर ही कार्य करता है, यानी कि जो मंत्रिपरिषद होती है वो राष्ट्रपति को कई सारी चीज़ें जो है वो बताती है कि आप ये इनकी नियुक्ति कीजिए, ठीक है। तो उन्हीं में से एक काम ये भी है, ये मतलब एक नियुक्ति ये भी है, तो ये याद रखिएगा केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह पर। अगर कहीं पर ये सेंटेंस दिया रहे, अगर ये पूछा जाए कि क्या ये सही है, तो आप याद रखिएगा सही है, ठीक है, ये हो गया। तो ये, ये चीज़ें आप याद रखिएगा। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत नियुक्ति होती है, तो प्रसाद पर्यंत का मतलब क्या हुआ? प्रसाद पर्यंत का मतलब ये हुआ कि राष्ट्रपति उनको नियुक्त करते हैं और जब भी मतलब किसी भी समय उनको हटाया जा सकता है। है तो ये संवैधानिक पद, क्योंकि संविधान में चर्चा इस मतलब की गई है, संविधान में लिखा गया है, बाकायदा अनुच्छेद के तहत इन, इसकी चर्चा की गई है इस पद की, तो ये पद है संवैधानिक पद है, ये चीज़ याद रखिएगा। संवैधानिक, असंवैधानिक, गैर संवैधानिक, सांविधिक, ये सारी चीज़ें जो टर्मिनोलॉजी हैं ये, ये किसी वीडियो में मैं थोड़ा आपको समझा दूंगा, ठीक है। ये, ये चीज़ याद रखिएगा। अभी फ़िलहाल ये याद रखिएगा कि ये संवैधानिक पद है और संवैधानिक वो होता है जिसकी संविधान में चर्चा की गई है, ठीक है। पहले जो संविधान लिखा गया उसी समय से उसकी चर्चा की गई है उसमें, ठीक है। पटाखे छूट रहे हैं आज, ठीक है। तो ये चीज़ बताया। साथ ही यह, यह भी परंपरा है कि मंत्रिपरिषद जब त्याग पत्र देगी तो इनको भी हटा दिया जाता है। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई नई सरकार बनती है तो Attorney_General of India जो होते हैं वो मतलब उनको भी चेंज कर दिया जाता है। यानी कि अभी जैसे अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार है, भाजपा की मतलब सरकार है, तो अगर जब मान लीजिए चेंज होते हैं ये 2024 में मान लीजिए अगर चेंज होते हैं या जो भी हो, जो भी नई सरकार आएगी तो वो अपना महान्यायवादी नियुक्त करेगी, तो इसलिए वो चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये नियुक्ति हो गई, कार्यकाल हो गया, अर्हताएँ। तो कार्यकाल का मतलब ये नहीं है कि नियुक्त कर दिया तो पाँच साल के लिए नियुक्त हो गए, वो कभी भी हटाए जा सकते हैं, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होता है उनका कार्यकाल, ठीक है। अधिकार और कर्तव्य देख लेते हैं क्या क्या है। तो कुछ कर्तव्य तो मैंने यहाँ पे आपको बता दिए कि भाई वो सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है, भारत को विधिक मामलों में सलाह देता है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करता है, जहाँ भी कोई मामला ऐसा आता है तो जाता है वो, ठीक है, वहाँ पर सुनवाई करता है या जिरह पैरवी करता है, ठीक है, मामले की, ये सारी चीज़ें। फिर अनुच्छेद छिहत्तर दो में दिया, दिया गया है राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित विषयों पर भारत सरकार को सलाह देना, ठीक है, याद रखिएगा। राष्ट्रपति द्वारा सौंपे गए अन्य कर्तव्यों का पालन, कोई अन्य कर्तव्य देगा राष्ट्रपति जो करे, कहेगा वो भी मतलब करेंगे। अपने कृत्यों के निर्वहन हेतु एजीआई मैंने लिखा है, Attorney_General of India को भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार, तो ये जो सुनवाई का अधिकार, विशेषाधिकार वगैरह हैं वो अनुच्छेद 105 के तहत ही होती हैं, ठीक है। ये अनुच्छेद 88 के अनुसार संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही में वो भाग ले सकता है। देखिए Attorney_General of India जो होता है महान्यायवादी, वो संसद के दोनों सदनों में, चाहे वो लोकसभा में या राज्यसभा में जो कार्यवाही होती है वहाँ पर वो भाग ले सकता है, मतलब अपने, अपने बात भी वो रख सकता है, अपने बात को भी रख सकता है, कुछ भी अगर उसको बोलना है तो वहाँ बोल भी सकता है वो, विद परमिशन ऑफ जो प्रिसाइडिंग अफसर हैं। और लेकिन एक चीज़ ये है कि वो मतदान नहीं कर सकता, यानी किसी चीज़ पर अगर मतदान हो रहा है कि ये चीज़ पास होगा या फेल होगा, या जो जैसे विधेयक वगैरह पर या किसी चीज़ पर मतदान होता है तो उसमें वो मतदान नहीं कर सकता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। कार्यवाही में भाग ले सकता है लेकिन मतदान नहीं कर सकता बिना मताधिकार के। देखिए नीचे वाला नहीं दिख रहा है लेकिन मैं बोल रहा हूँ तो उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक दो बार देखेंगे वीडियो को तो आपको क्लियर हो जाएगा ये चीज़, ठीक है। तो संयुक्त बैठक में भी भाग ले सकता है। संयुक्त बैठक ज्वाइंट जो सिटिंग होती है वो अनुच्छेद 108 के तहत होती है, उसमें भी वो भाग ले सकता है, ठीक है। तो वहाँ लेकिन वही बिना मताधि-, मताधिकार के, ठीक है, तो वो चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। कोई अगर कैब, समिति बनाई गई है, कोई कमेटी बनाई गई है तो उसमें भी वो भाग ले सकता है, लेकिन वहाँ भी वो अगर किसी चीज़ पे वोटिंग हो रही है तो वोट नहीं दे सकता, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। कैबिनेट का सदस्य नहीं होता है, इतनी सारी जो अर्हत मतलब उसको अधिकार और कर्तव्य, विशेषाधिकार ये सब दिए गए हैं, लेकिन वो कैबिनेट का सदस्य नहीं होता है। जैसे अन्य देशों में क्या होता है कि वहाँ पर जो विधि मंत्री होता है ना, लॉ मिनिस्टर होता है, उस वही जो है महान्यायवादी होता है। जैसे ब्रिटेन वगैरह में ये आपको सीधे तौर पे मतलब अलग से कोई व्यक्ति नहीं मिलेगा, जो वहाँ का लॉ मिनिस्टर होता है वही वहाँ का वो न्याय महान्यायवादी होता है, लेकिन ये अपने भारत में एक अलग से पद सृजित किया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये हो गया। अब संविधान के किसी अन्य विधि द्वारा प्रदान की गई जो शक्तियाँ हैं, कार्य है, कार्य हैं, कृत्यों का निर्वहन, यानी कि कोई और चीज़ बताई गई है जो संविधान में लिखी गई है उसका भी निर्वहन करना, तो ये आपको कर्तव्य बता दिया हमने, शक्तियाँ, अधिकार और कर्तव्यों के बारे में मैंने आपको बता दिया, ठीक है। एक दो चीज़ें और हैं, देखिए बता देता हूँ। इस, इनकी सहायता के लिए जो एजीआई होते हैं, इनकी सहायता के लिए, महान्यायवादी की सहायता के लिए एक सॉलिसिटर जनरल और दो एडिशनल सॉलिसिटर जनरल, ठीक है। तो ये याद रखिएगा इनकी सहायता के लिए ये, लेकिन इनकी कोई चर्चा नहीं की गई है। जो आर्टिकल अनुच्छेद छिहत्तर है, इनकी कोई चर्चा नहीं की गई है, यानी कि ये संवैधानिक पद नहीं है। जिस, जिस तरीके से ये महान्यायवादी संवैधानिक पद है, ये संवैधानिक पद नहीं है, तो याद रखिएगा, ठीक है। सॉलिसिटर जनरल और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ये संवैधानिक पद नहीं है, याद रखिएगा, ठीक। ये ना तो सरकार के जो है मतलब, मतलब सरकारी मतलब वकील होते हैं, ना ही सरकारी कर्मचारी होते हैं ये एजीआई। तो इस वजह से इनको जो है जो प्राइवेट जो प्रैक्टिस करते हैं वकील लोग, उसी तरीके से ये प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी कुछ सीमाएं हैं, ठीक है। सीमाएं ये हैं कि प्रैक्टिस करने का मतलब ये नहीं हुआ कि भारत सरकार के खिलाफ ही कोई मामला ले लिया या भारत सरकार के खिलाफ किसी को सलाह दे दिया, पैरवी कर दी किसी मामले की, तो ऐसा नहीं कर सकते बिल्कुल भी। अगर इनको किसी प्रकार का जो मामला है लेना भी है, मान लीजिए कोई आपराधिक मामला इनको लेना है, तो उसमें ये पहले भारत सरकार को बताएंगे कि ये ये ऐसे ऐसे है, तो अगर वो परमिशन देती है तभी ये लेंगे, अदरवाइज़ नहीं ले सकते, ठीक है। किसी कंपनी में या कहीं पर नियुक्ति ये अपने मतलब उसमें नहीं करवा सकते हैं, तो कई सारी उसमें मतलब इनकी सीमाएं भी हैं, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। सीमाएं भी दी गई हैं इसमें, बताई गई हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया, ठीक है। हाँ, और अभी मैंने ये, ये बता दिया चर्चा में क्यों है, ठीक है। नियुक्ति कार्यकाल अर्हताएँ ये बता दिया मैंने, अधिकार और कर्तव्य भी बता दिया मैंने। अब पहले महान्यायवादी बता देता हूँ, पहले महान्यायवादी कौन थे, तो ये Attorney_General of India जो पहले थे वो एम सी सीतलवाड़, नाम याद रखिएगा। ये UPPSC का अभी आजकल ट्रेंड चला हुआ है। पहले जो जितने भी ये संवैधानिक पद हैं, पहले उनके जो नियुक्ति हुई है उनको ज़रूर पूछ रहे हैं, तो याद रखिएगा। अभी पिछले दो साल से तो ऐसे ही कुछ पूछ रहा है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये एम सी सीतलवाड़ अभी प्रेजेंट टाइम में मैंने बता दिया, ये आर वेंकटरमणी का उनकी नियुक्ति हुई है, तो इसी वजह से ये चर्चा में भी रहा है ये, ठीक है। अब आते हैं कि प्रश्न किस प्रकार के पूछे जाते हैं, ठीक है। तो प्रश्न में मैं दो चार आपको बता देता हूँ प्रश्न, मैंने ये नोटबुक वो लिया है तो मैं आपको बता देता हूँ किस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए प्री में, मेंस का मैंने लिखा हुआ है, प्री का मैं आपको ऐसे एक दो प्रश्न बताता हूँ, तो आप उससे जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं। देखिए दिया गया है, संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत संघ कार्यपालिका की शक्तियाँ, अच्छा ये तो एक मिनट, ये तो दूसरा हो गया, एक मिनट, हाँ। इस प्रकार के प्रश्न देखिए मैं आपको बताता हूँ। और अनुच्छेद से ज़्यादा कर करके जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो अनुच्छेद से ही पूछे जाते हैं कि किस अनुच्छेद में ये दिया गया है, या इनके, इनकी जो अधिकार और शक्तियाँ हैं, जो इनकी उन्मुक्तियाँ दी गई हैं, वो किस किस अनुच्छेद के तहत दी गई हैं, तो उस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं इसमें अनुच्छेद के तहत ही, ठीक है। तो ज़्यादा, क्योंकि ऐसे ही आता है प्रश्न। या जो UPSC लेवल का जो प्रश्न आएगा उसमें वो दो चार सेंटेंस बना के दे देंगे आपको, फिर उसमें पूछेंगे कि इनमें से कौन सा सही है या कौन सा गलत नहीं, गलत है, इस तरीके से प्रश्न पूछेंगे, एक दो, एक दो, एक दो तीन, ऐसे करके भी पूछ सकते हैं, तो वो भी याद रखिएगा, ठीक है। तो इसमें प्रश्न दिया नहीं हुआ है लग रहा है, ठीक है, ऐसे ही आते हैं प्रश्न जैसा मैंने आपको बताया, ठीक है। तो चलिए कोई बात नहीं, इसको मैं प्रश्न करवा दूंगा आपको बेसिकली, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, जो भी है मैंने आपको वो प्रश्न किस हिसाब से बन सकते हैं, जैसे इस तरीके से भी प्रश्न बन सकता है कि निम्नलिखित में से Attorney_General of India के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य नहीं है। तो क्या सत्य नहीं है तो आप बता दिया जाएगा कि ये दो तीन सेंटेंस दे दिया जाएगा, ठीक है, इस पे ये राष्ट्रपति द्वारा सौंपे गए कर्तव्य, फिर इसी में एक चीज़ लिख देगा कि इसमें संसद के दोनों सदनों में कार्यवाही में भाग लेना और मताधिकार करना उसका अधिकार है। तो मताधिकार करना अधिकार नहीं है, ये चीज़ मैंने आपको अभी बताई है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। मेंस में किस प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं तो याद रखिएगा, देखिए कोई भी स्टेट की पीएससी होगी जहाँ पर है, मुझे लगता है कि सभी स्टेट्स में ऐसा है, बिना आप मेंस दिए रिटर्न में लिखेंगे, अच्छा करेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो इसलिए मेंस, मेंस का भी जो भी टॉपिक पढ़िए आप, ठीक है, कोई सा भी टॉपिक पढ़िए, अभी जैसे आप इस, इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं, आपको मैंने बताया ये सारी चीज़ें, एक दो बार देख लीजिए वीडियो को, बहुत बड़ा वीडियो नहीं होगा, तो इसको आप प्रश्न को हल करने की कोशिश कीजिए। जैसे मैंने ये लिखा है कि भारत के महा, महान्यायवादी की अर्हताओं पर चर्चा करते हुए उसकी महत्ता बताइए, तो आपको इसमें मैंने सारी चीज़ें बता दी, महान्यायवादी की जो अर्हताएँ हैं वो भी बता दी है मैंने, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ चौबीस तीन के तहत क्या-क्या अर्हताएँ होनी चाहिए वो, वो आप लिख दीजिए। इस प्रश्न को करने का तरीका मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, अगर आप हल करेंगे तो बहुत अच्छी बात है। आप, अ, करके टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, अगर आप वहाँ पर भेज सकते हैं तो भेज भी दीजिएगा, मैं उस पर कुछ, अ, जो भी होगा एडिशनल कुछ वैल्यू एडिशन कर सकता हूँ तो कर दूँगा उसमें, ठीक है। देखिए तो इसमें आप ये आप लिखिएगा, इसमें पहले एक दिन मैं, अ, एक, एक टॉपिक जो आंसर राइटिंग वाला है उस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा छोटा सा, ठीक है, कि किस तरीके से शुरू करना है, कैसे लिखना है, इंट्रो कैसे देना है, मेन बॉडी कैसे लिखना है और कंक्लूजन कैसे लिखना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। कोई भी प्रश्न लिखने से पहले उस पर आप इंट्रो दीजिएगा। तो इंट्रो देने का मतलब ये हुआ कि आप इंट्रो, अ, करंट से भी रिलेट करके दे सकते हैं और अलग से भी दे सकते हैं, मतलब, अ, ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल का मतलब ये हुआ कि आप लिख सकते हैं कि, अ, भारत के महान्यायवादी की जो चर्चा है वो संविधान के भाग पाँच अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत की गई है। तो इस तरीके से आप इंट्रो दे सकते हैं। मेन बॉडी में भी आप लिख सकते हैं प्रश्नों को, ठीक है। तो ये एक टॉपिक रहा और ये प्री और मेंस दोनों से रिलेटेड टॉपिक है, ठीक है। ऐसा टॉपिक है जिससे मतलब सदाबहार टॉपिक टाइप है, ये कभी भी प्रश्न इससे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि ये जानकारी, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा आप लोग। कुछ भी होता है, कुछ भी आप जानकारी देनी होती है तो मैं उस पर शेयर करता रहता हूँ, जो भी पीडीएफ्स वगैरह हैं और ये सब सारी चीज़ें, ठीक है। तो आप लोग इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।